आज मेरी आखों के सामने फिर एक बकरा हलाल हो गया तो पूरी शादी की जिम्मदारी हमपट छोड़ने के बाद अंकल जी एकदम चिल हो गये हम सब दोस्तों का ड्रेस कोड़ता कोड़ता जिसमें हम सब इतने स्मार्ट लग रहे थे कि बुवा जी को अपनी चपल से बुरी कि पता नहीं जीवन में फिर कब शादी का खाना नसीब हो मगर एक मिनिट कुछ मेठा हो जाएगा शादी में नाराज फूपा जी सजाद भावत यहां के बच्चे खा रहे थे इन सब के बीच एंट्री होती है दमाद जी की शादी की सभी रसम में हम सब आगे थे और हमें लगा जैसे हमारी सगी बेन की शादी हो शारे दोस्तों ने मिलकर दीदी को हमारी तरफ से उनके पैरेंट्स की हैंड में डिस्केच गिफ्ट की जिसे वो हमेशा अपने साथ रखेंगी शादी का मिसन सकसफुली पास करने के बाद अब बारी थी डांसिंस स्टेज को तोड यो तेल ओंड़ अच्छा